हेलो दोस्तों नमस्कार आपके अपने चैनल हिंदी मिरर परफिसे आपका स्वागत है कैसे हैं आप सब दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए 7 दिसंबर को जो आपका असिस्टेंट परफिसर का एक्जाम हुआ था 2014 मेर और परफिसम चरण यानि के जो फर्स सिप्ट में आपका जो पेपर हुआ था यह ओड कोशन जो पेपर है उसका हम सोड लेकर आए हैं और मुझे लगता है जो आपको हमने पीछे भी परशन पत्र कराए हैं जो ओड कोशन पेपर हमारे आपकी शीरीज चल रही है वो भी आपको पसंद आए होंगे और अगर आपको यह वीडियो सारे जितने भी पेपर में आने आपको करा दिये हैं अगर सभी आपको पसंद तो जो है वीडियो को लाइक और शेर जरूर करते रही है जो दोस पहले से हमारे से जुड़े वे है वो ज़्यादा श्यादा लाभा पका पहुंच सके और दूसरी बाद जो आज ही चैनल से जुड़े है वो जरूर चैनल को जो है सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन को हिट कर दे जिससे नई वीडियो के नोटिविकेशन उनको टाइम से मिलते रहे दोस्तों ये जो All Questions की सीरीज आपकी चल रही है इसको हम सोड करा रहे हैं तो मुझे लगता है ये सबी को जो है जो है अच्छी लग रही होगी और ये आपके बैनेफिशल भी लग रही होगी और लग रही है तो दूसरों का भी बैनेफिट हो उनको आप जो है लाइक करिए और शेयर कीजिए चलिए प्रशन पर चलते हैं निमलेखित में से कौन बीसफी शताबदी की खोज नहीं है तो आपकी जानकारी के लिए बता दे बीसफी शताबदी खोज जो है thoughtful नहीं है बाकी एरक्राफ्ट कर घलीकोटर टेलिविजन ये सब बीसफी शताबदी की कोज है चलि आगे परशन सभी विस्वी सथाब दीकी को जाए चली अगले प्रश्न देख लीजे कवी ता के वर्ग में 2014 का पुलित तजर पुरुसकार किसे ने जीता है इसके बारे में बताना है попроб की गैंने हो इसके बारेंब बताना है तो आपके जानकारी के लिए बता दे लिए क्रिकेट, फुटबॉल वक्तल पॉलो इनskी शबत का प्रियोग होता है तो देखी की विs त इसके अध्यством की आठ की तो आगे देख लिए अच्छeto बंडर, मलेट, पोलो, खेल में है ना और ड्रीबल, आपसाइड, पैनल्टी, इन, टच, डाउन, इतियादी, फुटबॉल में प्रियोग होते हैं तो आपके क्रिकेट पर आते हैं क्रिकेट में जो है आपका क्रिकेट में ओवर, रबर, स्टम्ड, एशेज, हैट्रिक, लेग पाए, गुगली, इतियादी, क्रिकेट में प्रियोग होते हैं तो आपको सभी की जानकारी प्राप्त हो गई है चलिए आगे चलते हैं अगला प्रशन है आपका किस रोद संस्ता के द्वारे घोशना की गई थी कि यह वह विश्व का सबसे बड़ा चुम्बक यानि के 50,000 तो बताना है कि इसने घोशना की थी तो आपके जानकारी के लिए बता दे कि भाबा आणविक्षो संस्तान ने जो कि भारत में है इसने घोशना की थी कि वह सबसे बड़ा चुम्बक बना रहा है चलिए अगले प्रशन पर चलते हैं अगला प्रशन है 28 परवारी को मनाया जाता है तो मुझे लगता है 28 परवारी जो को मनाया जाता है जो विज्ञान से संबंदित स्टुडेंट है वो सभी समझ गयांगे कि क्या मनाया जाता है 28 परवारी को तो रास्ट्रे विज्ञान दिवस जो है मनाया जाता है चलिए प्रशन पर चलते हैं यहां इसकी जानक की डिटेल इसको आप ध्यान से पढ़ लेना बाद में पोश्च करके या पिसको डाउनलोड करके आप इसको डिटेल को पढ़ सकते हैं अगला प्रशन है निमले लेकित में से सही जोड़ा कौन सा है यानि के इसमें से चार उप्षान है इसमें से सिर्फ एक ही सही है बाकी देख लेते हैं मुक्त विश्वी द्याले की स्थापना 1985 में हुई थी ओप्रेशन ब्लैक बोर्ड जो संबंदी थे वो राजी गांदी राष्ट्रे शिक्सानिती के तहत 1987 में देश की सभी प्रात्मिक स्कूलों के लिए यानि ये प्रात्मिक स्कूलों के लिए हुआ था बर्थम शास्त्रे भाषा तमिल है ना कि क्या पूछा था उपर इन्होंने कौंकणी तमिल है कौंकणी नहीं है इसकी अत्रिक्त उन्होंने आगे भी बताया है कि अन्ने पाच भाषाओं को भी दर्जा प्राप्थ हुआ लेकिन उसके बास संस्कृत को 2005 में तेलगु को 2008 म मल्यालम को 2013 में लेकिन सबसे पहले किसको प्राप्थ हुआ है आपके 2004 में तमिल को प्राप्थ हुआ है चले आगे चलते हैं प्रशन पर निमले लिखित में से कौन एक केंद्रे प्रवर्ति का माप नहीं है इसके बारे में बताना है तो आपके जानकारी के लिए बता दे म मध्यमान मध्यां बहुलां की माप है परंतु प्रमानिक विजलन नहीं है चले आगे चलते हैं यहां पर इसके डिटेल है इसको थोड़ा आप दिहान से पढ़ लेना बाद में अगला प्रशन है निमले लेकित में से कौन एक वर्णात्मक्षोद का परकार नहीं है वर्ण प्रायोगिक शोद नहीं है चले आगे चलते हैं प्रशन पर जिसकी सबर्श विफिदाल्या अनुदान आयोका समर्दानिक दरज्या प्रदान किया गया यह प्रशन में आपको कई बार करा चुकियों विजी से जंबंदित तो इसको आप करिए अपना आप से यहां पर इस जानकारी के लिए बता दे आयाइटी कानपूर जो है वह पहला संस्थान जहां पर सूपर कंप्यूटर है यहां पर इसके डिटेल भी है इसको आप पड़ सकते हैं नया सोफ्ट्वेर संदेश पाठक विक्सित किया गया है यहां पर चार ओप्शन है चारों में से किसी एक के लिए उप्शन जो है विक्सित किया गया है तो आपकी जानकारी के लिए बता देए लिए किसानों के लिए जो है यह सव्ट्वेर जो है विक्सित किया गया है यहां पर इसको है डिक्रवीद्वेश सर्दी सथानिंग्शvasas निमलिलिकित computer भाषां में से कौन सी भाषा आर्टिफिशल इंटेलिजेंसी यानि के करत्रिम बुध्धी हे तु परियोग की जाती है यहां पर इसके details रहे प्रोलोग का कविकास 1973 में फ्रांस में करित्रिम बुद्धी संबंदीत कारियों करने के लिए किया गया था चलिए आगे चलते हैं क्लास क्या है तो क्लास हम सोच रही है क्लास जो हम लेक्ट नहीं विद्यालों में कंप्वूटर स्वाख शर्ता अमध्यान से संबंद है यहाँ पर इसके जानकरी है, इसको मतलब पून रूप है, जो कहते है, फुल फॉर्म है, इसकी देख लीजिए, क्लास के संबनत क्या है, पून रूप क्या है, C से कंप्यूटर, L लिटरेसी, A से, A से, N, S स्टुडिस, I in school, ठीक है, विध्यालों में, कंप्पूटर शाक्षरता M, अध्यान ह तो इसको अच्छे से पढ़ लेना यह प्रश्ण आपका आ सकता है एक्जाम में अब चलते हैं प्रश्ण पर यहां पर इनों ने यह दिये हैं इधर इनकी मैचिंग करनी है इन्पूट डिवाइस, MS-DOS, कंप्यूटर का मस्ती, कंप्यूटर का जनक इन सब की मैचिंग करनी है तो आपके जानकारी के लिए बता दें इसमें आपका पहला यह उप्शन सही है इन्पूट डिवाइस जो है प्रिंटर है और आपका MS-DOS क्या है सिस्टम सॉफ्ट्वेयर है कंप्यूटर का मस्ती जो है सेंटर प्रोसेसिंग यूनिट को खा जाता है और कंप्यूटर का जनक जो है चार्स बेवज़ जी है तो आप इसको अच्छे से देख लेना यह इस का प्रेमत और यह चार्स बताना फैंपको सथने इसमें कौनसा एक सहीं नहीं है तो बता दें आपका जो ओजोन चेद वो यूरोप से संबंदित नहीं है बलकि जो इसका संबंद है देर संबंद जो है लिखली जिए आप अंडराक्तिका कर से है ठीक है अंडराक्तिक से है इसको लिखली जिए यूरोप से इसका संबंद नहीं है चलिए अगला प्रशन देख लीजिए अगला प्रशन है आपका जैव पारिस्तित के सबसे इसम्रद है कहां का इसम्रद बताना है इसमें तो आपका इसमें उत्तर क्या हो जाएगा देख लीजिए इसका उत्तर जो आपका ए हो जाएगा उष्ण कटी बंदिये छेत्रों में सबसे इसमृद माना गया है कि इसको जैव पारी स्थिति को ठीक है चलिए अगला प्रशन पर चलते हैं अगला प्रशन है संयुक्त रास्ट संग ने 2005-2014 के दशक को घोशित किया था रहा संयुक्त रासंग ने क्या घोशित किया था बताईए तो सतत के तो शिक्षा का दशक ठीक है बहुत अच्छा यह प्रशन है इसको जरूर नोट डाउन करें यहां इसकी डिटेल है संयुक्त रास्ट ने 2005-2014 के दशक को सतत विकासे तो शिक्षा का दशक गोशित किया है अगला प्रशन है ग्रेट हिमालिया नेशनल पार्क जी एन जी ग्रेशियो लोटी पर्थिविज्दीशन यहां पर मैचि 강ण panelsर्ठ ने इन चारो को तो आफ का वत्तयघे यहीं हो सबसे थांफ उत्व जाए गहरां इक का है पो यह ठीक है इसको मैचिनक पर लेते हैं प्हले रह इसका उत्तर हम ने अ पताया है तो तीन से संबंदी थी तो बिल्कुल अच्छे से मैच हो जाएगा और प्रती दिवस जो मना जाता है वह 22 अप्रेल को मनाया जाता है यहां पर इसका मैचिन है देख सकते हैं अगला प्रशन है अंग्रेजों दुवारा दिल्ली को राजधानी बनाया गया था बताईए दोस्तों कब भारतिया इत्यास में सल्तनत काल नाम से जाना जाता है कौन सा काल यानि के कौन सा समय जो पिरिड है इसमें टाइम पिरिड जो है यह भारतिया इत्यास में सल्तनत काल नाम से जानते हैं तो बताईए दोस्तों इसका उत्तर क्या हो जाएगा तो आपका इसका उत्तर हो हैं गुलामवश खिलजी वंस तुगलक वंस सयद वंस और लोधी वंस इसको सल्तनत काल कहा गया है चले गले प्रशन पर निमले लिके शहरों में से कौन सा एक करक रिखा के एकदम समीब है यह प्रशन रिपीट हो रहा है दोस्तों यह 2015 आपका 19 मैं जो प्रशन पत्र करा चुकी हूं वहां पर यह प्रशन कई बार आया है तो इसको आप जरूर नोट डाउन करें हो सकता है इस साल भी आपका रिपीट हो जाए तो यह कॉल को था ठीक है करक रिखा के एकदम समीब है कौन कोलकता चलिए अगला प्रशन निमले कितमे से कौन सा एक बांध भागी रती नदी पर बनाया गया है भागी रती नदी पर कोई एक इसमें से बनाया गया है तो बताईए इसका उतर कौन सा हो जाएगा टीरी बांध ठीक है चलिए अगला दो तीन दीने इलाई अगबर दासवंश कुतुबुद्धीन एबग साइमन कमिशन 1928 ओसिदी चरक संबंदित है चलिए आगे चलते हैं कौन किसे संबंदित है यहाँ पर देख लिजिए कि समिधान संसोधन के द्वारा संपून परभूता संपन लोग तंत्रात्मक गण रा तो आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं 42 संसोधन द्वारा जो है इसको संपून परभूता संपन लोग तंत्रात्मक गण राजे के जंगे क्या पढ़ा जाने लेगा संपून परभूता संपन समाजवादी पंथ निर्पेक्ष लोग तांत्रक गण राजे तो पंथ निर्पेक्ष जोड़ा गया है तो आपसी यही प्रशन दूसर तरीके से कैसे पूछा जा सकता है यह was ऊंमाजवादी पंथ निर्पेक्ष रप्द कब जोडए गए समी धान संसोधन के द्वारा तो 42 संसोर्धन के द्वारा जोड़े गए यह प्रश्ण वैसे इस तरह से आता है लेकिन यहां पर देखी प्रश्ण किस तरह से पूछा गया है है ना गुमाने वाली बात स्टुडेंट को चलिए आगे चलते हैं भारते समीधान में हैं कितनी अनुशेंद हैं त मुress को जा कर देखिए my पर मैंने आपको सही अनुशेंद और सही अनुशू जिया बताई है ठीक है चलिए आगे चलते हैं रेंबो कुरान्ती संबंदित हैं किस्से संबंदित है रेंबो कुरांती के बारे में आपको बताना है मुझे लगता है इस सबी बच्चों को पत परत्यक्ष रूप से देश की कृष्षी छेत्र में बिन करांतियों को एक साथ लेकर चलने से संबंदित है रेंबो यानि के इंद्र धनुश है अगला प्रशन देख लेजे जानकारी के लिए बता दें यह महारास्ट में प्रारम की गई थी कौन सी योजना गरांटिट रोजगार योजना इसके डिटेल है आप इसको पढ़ सकते हो अगला प्रशन है बालकों के लिए मुफ्त अन्यवारिय शिक्षा का अधिकार अधीनियम 2009 में प्रभाव में आया म प्रभाव में आया था इसको दुबार भी आपका रिपीट हो सकता है तो यह अपरेल 2010 को प्रभाव में आया था कौन सा शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 ठीक है इस प्रकार से आपके 30 प्रशन हो चुके हैं और यह जो मैंने प्रशन आपको भी कहा है कि मैंने यह आपका जो समिध्धान वाली वीडियो वहां आप इसको चेक करिए तो यह तो आपके अनुचेंद नहीं है सूचिया भी आपके बदल चुके हैं और अगर आप नहीं देखना चाहते हैं तो मैं आपको बता देती हूं इसी वीडियो में 400 जो 52 हैं अब आपके अनुचेंद हो चु बहुत कि हैं पहले कितने भाते कि जब समिध्धान लागु हुआ तब 22 थे थे अब 25 हो चुके हैं अब 452 हो चुके हैं वैसी इस कोशन से ही संबंदित जो है आपको नहीं जानकारी प्राप्त होई ती तो इसमें हो गई है परनतु अगर आप उसको देखेंगे तो वहां से आपको और भी करंट में पता चलेंगी क्योंकि बहुत से पुरानी कोश्चन दाल देते हैं और नई जानकारी आपको प्राप्त नहीं हो पाती है तो वो वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको नई जानकारी उसमें मिल जाएंगे और उसके मैंने तीन पार्ट बनाएवे हैं पसंद आएगी तो जरूज उसको लाइक और शेयर करें और साथ में इसको भी क्योंकि आपका एक लाइक और शेयर ही ये दूसरे बच्चों के लिए भी पादे मन्द होगा